नमस्कार मैं डॉक्टर वेपिन वनसल वास्तो कुंसलिकांट मैं हमेशे ही आप लोगों के लिए नए नए विशे पर वीडियो बनाता रहता हूँ आपका अपना परसनल वेहकल का शोरूम है गाडियों का शोरूम है आपके पास हुंडाई का शोरूम है या मारूती का शोरूम है या BMW का शोरूम है या Audi का शोरूम है या Mercedes का शोरूम है या आपका अपना Tata का शोरूम है या आपका अपना Ford गाड़ी का शोरूम है आप किसी भी company में deal करते हैं आपका किसी भी company का showroom है और आपका showroom east facing पूरो मुखी है और आप अपने showroom से जरूरत से ज़्यादा परिशान है कहने के लिए तो यह होता है कि हमारा बहुत बड़ा showroom है गाड़ी का showroom का जब नाम आता है तो अपने हमें बहुत बड़ा showroom हो जाता है लेकिन आप जरूरत से ज़्यादा परिशान है आपके showroom में गाड़ीयों की sale बहुत कम है आपके showroom के हर महीने के खर्चे भी पूरे नहीं होते हैं आपको अपने showroom के खर्चे मीट करने के लिए अपने यहां दूसरी जगे से जो आपका काम चल रहा है वहां से पैसा निकल कर यहां के खर्चों को मीट करना पड़ता है आप अपने showroom को लेकर जरूरत से ज़्यदा प्रइशान है और आपको कहीं से कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा है तो मैं आपको कहना चाहूंगा कि आपका अपना showroom इश्ट फिसिंग है तो आपको अपने यहां पर गाड़ियों के setup को सही करना है आपके showroom में गाड़ियां किस दिशा में कैसे रंकी खड़ी है यदि आप अपने गाड़ियों के रंगों को सही दिशा के इज़ाब से खड़ी कर लेते हैं तो मेरा अपना यह मानना है कि आपके यह sale plus हो जाएगी और आपके इतने जो showroom के खर्चे हैं वो खर्चे मीटोने शुरू हो जाएगे और आपके showroom से आपके पास पैसा आना शुरू हो जाएगा प्रोफिट आना शुरू हो जाएगा आपको सिर्फ यह काम करने है सबसे पहले तो यह देखिए कि आपका showroom east facing है जैसे आप अपने showroom में entry करते हैं तो आपके showroom की entrance east center से हैं और आपके right में भी और left में भी और सामने भी गाड़ियां display में लगी हुए है यदि आपके यहाँ north में red color की या orange color की गाड़ी खड़ी हुई है तो मेरा अपने यह मानना है कि आपके यहाँ sale अच्छी नहीं हो सकती जितना customer आपके यहाँ आता है ज्यादा तर customer आपके यहाँ से खाली हाँ लोट जाता है आपने करना क्या है जो north के भाग में red color की orange color की गाड़ी है इन गाड़ीयों को यहाँ से हटा कर south side में खड़ी करें और जो south side में black color की blue color की gray color की गाड़ीया है उनको आप north में उत्तर दिशा में खड़ी करेंगे तो मेरा अपने यह मानना है कि आपके यहाँ sale बहुत अच्छी होगी और इसी के साथ आपने एक काम और करना है क्योंकि आपका शोरूम east facing है east में जो आपने north east में पहली गाड़ी लगाई है वो गाड़ी आपकी छोटी होनी चाहिए उसके बाद आपकी बड़ी गाड़ीयां खड़ी होनी चाहिए जो आपके gate के ठीक सामने back side में गाड़ीयां जिस्पले में लगी है वहाँ पर आपकी white color के silver color की गाड़ीयां खड़ी होनी चाहिए और जितनी बड़ी गाड़ीयां आप west zone में और south zone में खड़ी करेंगे तो मेरा अपना ये मानना है कि आपकी sale प्लस होती चली जाएगी आपका अपना शोरूम east facing पूरो मुखी है और वहाँ पर आपने red color का carpet या blue color का या black color का carpet बिछाया हुआ है तो मेरा अपना ये मानना है कि आपकी sale ज़्याद अच्छी नहीं हो सकती आपने अपने यहाँ पर green color का carpet foot mat बिछाना है ऐसा करने से भी आपकी sale आपकी गाड़ियों की sale प्लस हो जाएगी जो खर्चे आपके ये शोरूम मेट नहीं कर रहा वो खर्चे मीट होने शुरू हो जाएंगे और इसी के साथ इस शोरूम से आपको profit मिलना भी शुरू हो जाएगा सिर्फ आपने अपने यहाँ पर ये चोटे चोटे उपाई जरूर करने हैं आप अपने शोरूम के बारे में और अधिक जानकारी चाते हैं तो आप हमसे contact भी कर सकते हैं मैं हमेशे ही आप लोगों को वास्तु शास्तर के साथ साथ अपने अनुगों की जानकारी देता रहता हूं और मैंने अपने इस लाइफ में बहुत सारे गाड़ियों के शोरूम तियार भी कराए हैं और बहुत सारे गाड़ियों के शोरूम की site visits भी किये जहां पर sale बहुत कम थी जैसे हमने setting ठीक की वैसे ही उनकी sale प्लस होनी शुरू हो गई आपके यहां भी ऐसा हो रहा है तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप भी अपने यहां पर पहले तो यह छोटे छोटे बदलाव करें उसके बाद आपको लगता है कि आपको result अच्छे मिल रहे हैं उसके बाद आप मुझे अपने यहां site visit पर भी invite कर सकते हैं मेरे द्वारा इस वीडियो में देगी जानकर यह दिया आपको अच्छे लगी तो मेरी इस वीडियो को लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को अपने family और friends में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक ने विशे पर चर्चा करेंगे तब तक के लिए नमस्कार